हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका nikharihinditutorials में। आपको जानवरों की कहानियां पढ़ना और सुनना पसंद है? हाँ, हम आपके लिए आज ऐसे ही दो जानवरों की कहानियां लेकर आए हैं और इस कहानी में दोनों दोस्त हैं। तो dostkimadad यह इस कहानी का नाम है। और यह कहानी कहाँ से ली गई है? आपकी पुस्तक से, आपकी किताब रिमझिम से यह कहानी ली गई है। आपकी पाठ्य पुस्तक रिमझिम में पांचवा पाठ है dostkimadad। दोस्त कौन होता है? एक अच्छा साथी, मित्र, फ्रेंड। और जब हम किसी को दोस्त बनाते हैं तो हमेशा उसकी हेल्प करने को तैयार रहना चाहिए। तो आज की कहानी में जानते हैं कि dostkimadad कैसे की, किसने की। किसी तालाब में एक कछुआ रहता था। तालाब के पास मांद में रहने वाली एक लोमड़ी से उसकी दोस्ती हो गई। मांद शब्द जानते हो आप? मांद कहते हैं गुफा को, जिसमें जंगली जानवर रहते हैं। तो लोमड़ी कहाँ रहती थी? मांद में, गुफा में, या इंग्लिश में आप जिसे कहते हो केव में रहती थी। और कछुआ कहाँ रहता था? पानी में रहता था। तो कछुए की दोस्ती हो गई लोमड़ी से। एक दिन वे तालाब के किनारे गपशप कर रहे थे कि एक तेंदुआ वहां आया। तेंदुआ शेर के जैसे दिखने वाला, जो दूसरे जानवरों को मार कर खाता है। तो तेंदुए को देखकर दोनों डर गए, लेकिन उसके पहले वो क्या कर रहे थे? मजे से बातें कर रहे थे। गपशप करना, बातें करना। दोनों दोस्त बातें कर रहे थे और तेंदुए को देखा तो डर गए। डर कर क्या किया दोनों ने? दोनों अपने अपने घर की ओर जान बचाकर भागे। लोमड़ी तो सरपट दौड़कर अपनी मांद में पहुंच गई। लोमड़ी तेज दौड़ती है। सरपट दौड़ना मतलब बहुत तेजी के साथ दौड़ना। तो आप देख रहे हो ना कि लोमड़ी कितनी तेजी से दौड़ती जा रही है और दौड़कर वो अपने घर पहुंच गई। उसका घर कहाँ था? मांद में था ना, गुफा में रहती थी। बेचारा कछुआ वो भी तो अपने घर जा रहा है, लेकिन क्या हुआ उसका?
पर कछुआ अपनी धीमी चाल के कारण तालाब तक नहीं पहुँच सका। तेंदुआ एक छलांग में उस तक पहुँच गया। छलांग लगाना, ऊँची जंप लगाना। तेंदुआ तो बहुत फुर्ती से दौड़ता है। अब देखो ना, बेचारा कछुआ कितना धीरे धीरे चल रहा है, तो इतनी धीमी चाल से कैसे पहुंचेगा? तेंदुआ तेज़ी से दौड़ता हुआ आया और जंप लगाकर कछुए तक पहुँच गया। कछुए को कहीं छुपने का भी मौका ना मिला। अब बेचारा अपनी जान कैसे बचाए? तेंदुए ने कछुए को मुँह में पकड़ा और उसे खाने के लिए एक पेड़ के नीचे चला गया। लेकिन दांतों और नाखूनों का पूरा ज़ोर लगाने पर भी कछुए के सख्त खोल पर खरोंच तक नहीं आई। सख्त खोल किसे कहते हैं बच्चों? सख्त मतलब होता है हार्ड। कछुए की जो ऊपर की स्किन होती है, जो बाहर का आउटर कवर होता है ना, वो पत्थर के जैसा हार्ड होता है। तो कछुआ अपनी जान बचाने के लिए क्या करता है? अपने मुँह और पैरों को उस खोल के अंदर, कवर के अंदर छुपाकर पत्थर के जैसे बैठ जाता है। तो तेंदुए ने कछुए को खाने के लिए जब पकड़ा तो उसको खाने के लिए उसने अपने नाखून, तेंदुए के नाखून बहुत तेज थे, तो नाखून से उस पर वार किया, दांतों से भी खाने की कोशिश की, लेकिन कछुए का खोल इतना सख्त था कि तेंदुआ बेचारा कुछ नहीं कर पाया। लोमड़ी अपनी मांद से यह देख रही थी। लोमड़ी तो छुप गई मांद में, लेकिन उसे अपने दोस्त की फ़िक्र थी ना, चिंता थी कि मैं तो बच गई, मेरा धीरे चलने वाला दोस्त, उसका क्या हुआ? तो वो मुँह निकालकर बाहर यह देखने लगी। उसने कछुए को बचाने की तरकीब सोची। तरकीब, उपाय, हम कहते हैं ना आइडिया आया। तो लोमड़ी तरकीब सोच रही थी। उसने मांद से झाँक कर बाहर देखा। उसने क्या किया लोमड़ी ने? मांद से बाहर झांका। बाहर तो नहीं निकली क्योंकि उसको पता था कि वो बाहर निकलेगी तो तेंदुआ उसे खा जाएगा, इसलिए उसने मुँह निकाला सिर्फ़ और भोलेपन के साथ बोली। भोलेपन मतलब एकदम मासूम चेहरा बनाकर इनोसेंस के साथ बोली, तेंदुए जी, कछुए के खोल को तोड़ने का मैं आसान तरीका बताती हूँ।
इसे पानी में फेंक दो, थोड़ी देर में पानी में इसका खोल नरम हो जाएगा। चाहो तो आजमा कर देख लो। आजमा कर देखना मतलब ट्राई करके देख लो। आपको पता है ना, कोई भी हार्ड चीज जब हम पानी में डालते हैं तो क्या होती है, पानी में वो सॉफ्ट सॉफ्ट हो जाती है। तो लोमड़ी ने भी यही उपाय तेंदुए को बताया, क्योंकि लोमड़ी चाहती थी, उसे पता था कि एक बार उसका दोस्त पानी में पहुंच गया तो फिर वो बच जाएगा। तेंदुआ लोमड़ी की बातों में आ गया क्योंकि उसे भूख लगी थी और वो हाथ में पकड़े हुए शिकार को खाना चाहता था। तो तेंदुए ने कहा, ठीक है, अभी देख लेता हूँ। यह कहकर उसने कछुए को पानी में फेंक दिया। अब क्या था, बस फिर क्या था, गया कछुआ पानी में। और पानी में जाते ही कछुआ तैरने लगा और पानी में अंदर ही अंदर चला गया। और बेचारा तेंदुआ देखता रह गया कि हाथ में आया हुआ शिकार चला गया। तो लोमड़ी एक अच्छी दोस्त थी, सच्ची दोस्त थी, जिसने अपनी जान बचाने के बाद अपने दोस्त की जान भी बचाई। तो बच्चों, ये कहानी हमें क्या सिखाती है कि हमें हमेशा अपने फ्रेंड की, अपने दोस्त की मुसीबत के समय सहायता, मदद करनी चाहिए, हेल्प करनी चाहिए। है ना मजेदार कहानी? इस कहानी को अपने आप पढ़ना। अगली कहानी में, अगले नए पाठ में फिर मिलेंगे। ऐसे ही और वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।